पूर्व मंत्री नरोत्म मिश्रा ने कमलनाथ सरकार पर जम का निशाना साधा और कहा कमलनाथ सरकार अपने वचन पत्र में दिये वचन पूरा करने के बजाए प्रवचन दे रही है सरकार ने अपने कोई भी वचन नहीं निभाए हैं 10 महीरे हो गए सरकार सिर् responsibilities कर रही हो सब बिषयद्सकpa कर्दाद केंद बात कि डिव्लेफ करेंद करकेंब्द किनल्षेद नहीं की फूरा ग्यान कि यह साल भर प्रवचन दिया है मजमें हे लेकिन वादा रखास नहीं दिया किसानों को बार्ड से हुई तबाही का पैसा नहीं दिया गया देका कि बेटेंगों को स्कूटी देंगे लेकिन अभीट नहीं दी गई बच्चों को मिलने वाली योजनाइब बंद कर दी गए कुल प्रदेश की स्थिति बहुत खराब है सरकारी आवास खाली करवाने पर नरुत्त मिश्रा ने कहा कि दस महीने से सिर्फ हर मामले की जाच ही जारी है कॉंग्रेस के लोग सिर्फ जाच की बात करते हैं जाच की समिती बनी है सरकारी आवाज के लिए अच्छी बात है, दस महिने से जाच ही तो हो रही है, खोदा पहाल निकली चुया, लेकिन इस बार तो दस महिने में चुया भी नहीं निकली है, दस महिने में चुया भी नहीं निकली है, और फिर जाच, जाच पर जाच, जाच से क्या पढ़नाम आने वाले सरकार उनकी है जाज में जो भी आए वो कारवाई होनी चाहिए हम भी से मत आप देख रहे हैं तखल नियुट कि आप देख रहे हैं एप दिए जा चक्छो अबड़ो है जाए जड़नामा पनी चाहिए हैं एज वो कारवाई हैं एज़ट झाल झाल आप देख रहे हैं दखल न्यूज